दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे tulsi das ke dohe। ये आपके हिंदी के क्लास ट्वेल्व के सिलेबस में है, तो इसे स्टार्ट करूंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपके हिंदी के पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर रहा हूं, कर रहा हूं क्या मैंने कर ही लिया है। यदि आपने उन सभी चैप्टर के वीडियोस को नहीं देखा तो ऊपर एक आई बटन होगा, उसमें क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। चलिए अब दोहे को स्टार्ट करते हैं। जे न मित्र दुख होई दुखारी, तिन्ही बिलोकत पातक भारी। निज दुख गिरी सम रज करी जाना, मित्र का दुख रज मेरु समाना। तो इस पहले दोहे में तुलसीदास जी कहते हैं कि वो मित्र जो अपने मित्र के दुख को दुख ना समझे वो पापी है। जी हाँ, जो अपने दोस्त के दुख को दुख नहीं समझता हो, यानी कि उससे देखकर दुखी ना होता हो, उसके दुख को देखकर दुखी ना होता हो, वो पापी मित्र है। और तुलसीदास जी ये भी कहते हैं कि सच्चा मित्र वो है जो अपने पर्वत समान, यानी कि एक पहाड़ समान दुख को धूल समझे और अपने मित्र का जो धूल समान दुख हो उसे पर्वत समझे। फिर से मैं एक्सप्लेन कर दूं कि अपने पर्वत समान दुख को धूल समझे और जो दोस्त का यानी कि मित्र का धूल समान दुख हो उसे पर्वत समझे, यानी कि वो अपने दुख को कुछ नहीं समझे और उसका मित्र का जो दुख है ना उसे ही वो समझे। जिनके अस्मति सहज ना आई, ते सट कत हटी करत मिताई। कुपत निवारी सुम्पत चलावा, गुण प्रगटे अवगुण ही दुरावा। तो यहाँ पर तुलसीदास जी कहते हैं कि जो मित्र मित्रता नहीं निभा सके, यानी कि जो फ्रेंडशिप का वैल्यू को नहीं समझ सके, जो अपने दोस्त को नहीं समझ सके, जो लोगों से हटकर मित्रता करते हैं, जो सच्चा होता है उसका ये धर्म होता है कि वो अपने मित्र के गलत, अपने मित्र को गलत रास्ते पर चलने से रोके। जी हाँ, आपका सच्चा दोस्त वही है जो आपको गलत मार्ग यानी कि गलत रास्ते पर चलने से रोके। और आपका अच्छा और सच्चा मित्र वो है जो आपके गलतियों को दूसरों के सामने नहीं बताए। जी हाँ, वो आपके गुणों को दूसरों के सामने प्रकट करे और अवगुणों को छुपाए, वो अच्छा मित्र है। सेकेंड दोहे में यही कहा गया है। आइए अब पढ़ते हैं थर्ड दोहे को। देत लेत मन संक ना धरी, बल अनुमान सदा हित करी। बिपतिकाल कर सतगुण नेहा, श्रुति कह संत मित्र गुण एहा। पहले तो मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि जो लेन देन है ना, लेन देन जो मित्र करते हैं उससे क्या होता है, उससे दोस्ती है यानी कि जो मित्रता है वो जल्दी टूट जाती है। जैसे कि पैसे का लेन देन हुआ, वस्तु का और भी सारे चीज़ों का। लेकिन दोस्तों ये हमारा मानना है, लेकिन जो तुलसीदास है वो बिल्कुल अपोजिट कहते हैं, यानी कि वो बिल्कुल अलग कहते हैं। तुलसीदास जी इस दोहे में कहते हैं कि सच्चा मित्र वो है जो लेन देन में शंका ना रखे। अच्छा मित्र वो है कि जब उसका मित्र विपत्ति में हो तो वो अपने मित्र से सौ गुना प्रेम करे और लेन देन में शंका ना रखे। मतलब दोस्तों कि वो लेने या देने में ज़्यादा असंकोच ना करें। आगे क्या है, मृदु बचन बनाई पाछे अनहित मन कुटिलाई, जाकर चित अही गति सम भाई, उस कुमित्र परिहरे ही भलाई। यहाँ पर तुलसीदास जी कहते हैं, जो मित्र आपके सामने मीठी बातें बोले और दूसरों के सामने यानी कि आपके पीठ पीछे आपकी बुराई करे, जिसका मन सांप के, जी हाँ, जिसका मन सांप के चाल के तरह टेढ़ा हो, ऐसा व्यक्ति कभी भी सच्चा मित्र नहीं हो सकता है। ऐसे को छोड़ देना ही भलाई है। आइए लास्ट वाला दोहा पढ़ते हैं। सेवक सट निप कृपन कुनारी, कपटी मित्र सुल समचारी, सखा सोच त्यागहु बल मोरे, सब विधि घटब काज में तोड़े।
यहाँ
पर तुलसीदास जी चार चीज़ों के बारे में कहते हैं, जिसके जीवन में मूर्ख नौकर हो या मूर्ख सेवक का प्रवेश हो गया हो, जिसके देश का राजा कंजूस हो, जिस, जिसका स्त्री उल्टा हो या जिसका मित्र कपटी हो। ये जो चार लोग हैं ना, जी हाँ दोस्तों, ये चारों जिसके बारे में मैंने कहा, ये जो चार लोग हैं, तुलसीदास जी का मानना है जैसे कांटा चुभ जाने पर तकलीफ़ देता है, वैसे ही ये चारों जो है ये तकलीफ़ देते हैं। दोस्तों यहीं पर ये समाप्त होता है दोहा। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। और जाते जाते मैं आपको बता दूं कि अगर एग्ज़ाम में यहाँ से कहीं से भी उठाकर लाइन देकर दे दिया गया, जो मैंने आपको कहा उसी को बड़ा बनाकर लिख देना, अच्छा मार्क्स आपको मिल जाएगा। और हाँ, मैंने आपको हर वर्ड का मीनिंग नहीं बताया, वैसे वीडियो बनाऊंगा तो एक घंटा का वीडियो बन जाएगा और कोई ओपन ही नहीं करेगा, ना ही देखेगा, बोरिंग सा लगेगा। तो आप एक काम करो, अगर आपको सभी वर्ड्स के मीनिंग चाहिए तो आप सिंपली गाइड को फॉलो करो। तो मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्द अगले वीडियो के साथ।